लाइक शेयर करते हुए अगर हम बात करते हैं अकॉर्डिंग टू लॉरेंस, कुछ क्वेश्चन सच में बहुत अच्छे हैं जिसमें आप फंस भी सकते हैं। According to Lawrence Kohlberg, the good boy good girl stage of moral development is characterised by the individual. तो लॉरेंस कोहलबर्ग के अनुसार नैतिक विकास के अच्छा लड़का अच्छी लड़की अभिविन्यास जो है, ये जो चरण है, इसकी विशेषता क्या है? भाई पढ़ने में ही समझ आ रहा है कि अच्छा लड़का, ज्यादातर जो स्टेजेस हैं सिक्स स्टेजेस, अगर आप उनको पढ़ के समझ जाते हैं तो आप क्वेश्चन गलत आसानी से नहीं करेंगे, है ना। तो अगर हम बात करते हैं अच्छा लड़का अच्छी लड़की चरण में व्यक्तियों की क्या विशेषता होती है, मतलब वो अच्छा बनना चाहेंगे, अप्रूवल के लिए काम करेंगे, प्रेज के लिए काम करेंगे, जब भी तो इस स्टेज को अच्छा लड़का अच्छी लड़की कह रहे हैं, है ना। तो seeing rules as fixed and absolute, rules को एकदम फिक्स्ड निश्चित माना जाता है। भाई अच्छा लड़का और अच्छी लड़की में रूल्स से ज्यादा महत्वपूर्ण क्या है, अच्छा लगना चाहते हैं किसी को, अप्रूवल दे सामने वाला, सोचे अरे बड़ा बढ़िया इंसान है यार, या फिर मम्मी कहें वेरी गुड मेरी बच्ची तो बहुत अच्छी है, मेरा बच्चा तो बहुत अच्छा है, फर्स्ट आता है हमेशा, ऑनेस्ट है, एकदम सच बोलता है, वाओ शाबाश, I am proud of you. ये सब चीजें good boy nice girl orientation का ही उदाहरण है, क्योंकि आप अच्छा दिखना चाहते हैं, अप्रूवल चाहते हैं समाज का, दोस्तों का, किसी का भी हो सकता है, एक तरह से आप वैलिडेट होना चाहते हैं यहाँ पे। Wanting to be respected by others and trying to do what will please others, यानी दूसरों के द्वारा सम्मान प्राप्त करने की चाह होती है और वह करने की कोशिश करना जो दूसरों को खुश करे। अब वैसे तो ये चाइल्डहुड वाली जो है स्टेजेस में से एक है, लेकिन कुछ लोगों में तो उनकी मॉरलिटी हमेशा भी इसी एक पॉइंट पे चलती रह सकती है, ठीक है ना, दूसरों को प्लीज करने वाले। Feeling that it is their duty to uphold laws and rules for their own sake. यहाँ लॉज एंड रूल्स से ज्यादा महत्वपूर्ण क्या है, अच्छा बनना, अच्छा लगना। Believing in abstract universal principles which are valid for all humanity, ये तो बहुत ही नेक्स्ट लेवल बात हो जाएगी। ये 10 जनवरी को 2023 पेपर 2 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। दूसरों के द्वारा सम्मान प्राप्त करने की चाह और वह करने की कोशिश करना जो दूसरों को खुश करे, तभी तो good boy good girl orientation है कि हम अब ये दूसरे आपके पेरेंट्स हो सकते हैं, टीचर्स हो सकते हैं, दोस्त हो सकते हैं, और अगर किसी में ये फिक्सेशन हो गया, यही स्टेजेस बात तक चली आ रही हैं, तो फिर तो भैया कोई भी हो सकता है। आपको चार तारीफ करो किसी की और उससे काम निकलवा लो, जहाँ निकल जा रहा है समझ जाओ कि व्यक्ति जो है good boy nice girl orientation पे ही है, है ना। और कई बार जब आप तारीफ करते हैं माँ बाप की तो वो समझ जाते हैं कि बेटा क्या चाहिए पहले ही बता दो, है ना। जैसे निशा आए और तारीफ करे तो उस दिन मैं समझ ही जाती हूँ कि भाई कुछ तो गड़बड़ है। तो good boy nice girl orientation जिनको समझ आ जाएगा वो पहले से समझ जाएँगे चीजों को, ठीक है ना। तो B option is the right answer. Admission open होने चाहिए। Nisha ensures to finish given homework to avoid the, देखिए आपको किसी भी क्वेश्चन में बच्चा काम करने के पीछे उसका रीजन क्या है, क्योंकि कोहलबर्ग यही देख रहे हैं कि तर्क क्या है। ये पूरी थियरी तर्क पे बेस्ड है कि मॉरलिटी किस पे बेस्ड होती है, रीजनिंग पे, और रीजनिंग किस पे बेस्ड होती है, कॉग्निटिव मैच्योरिटी पे, और कॉग्निटिव मैच्योरिटी की बात कौन करता है, पियाजे करते हैं। तो पूरा जो रूट कॉज है इस थियरी का वो पियाजे की कॉग्निटिव डेवलपमेंट से निकल करके आता है, ठीक है ना। तो अगर हम देखें तो तर्क पे बात हो रही है यहाँ।
तर्क क्या है, किसी भी काम को करने का रीजन क्या है, उसके बेसिस पे सही और गलत डिसाइड होगा। हम यही कहते हैं ना, हमारा लॉ भी ये कहता है भाई इंटेंशन अगर आपकी नहीं है, अनइंटेंशनली कुछ हो गया है तो आपको माफी मिल जाती है, ठीक है ना। तो तर्क क्या है इसके पीछे ये देखना जरूरी है। तर्क है टू अवॉइड द शेम, यानी वो शर्म से बचना चाहती है Nisha, that she may be, <laughs> क्या कह रही हो, नहीं बचना चाहती हो, that she may be subjected to by her teacher for not doing homework, कि अगर होमवर्क नहीं करी तो टीचर जो है शर्मिंदा करेंगे जा करके, है ना। As per Lawrence Kohlberg's theory of moral development, this represents reasoning at dash stage. ये कौन से लेवल की स्टेज है जब बच्चा शेम से बचना चाहता है, है ना, शर्म से बचना चाहता है, अच्छा दिखना चाहता है टीचर के सामने। तो ए ऑप्शन जो है प्री कन्वेंशनल बिल्कुल सही बात है। कहां से सही बात है भाई, है कहां से सही बात है, फिर से पढ़ो इसको। देखो, निशा अपना गृह कार्य पूरा करने करती आ, करना सुनिश्चित करती है ताकि गृह कार्य पूरा ना होने के कारण अध्यापिका द्वारा शर्मिंदा नहीं किया जाने से बच सके। अब इसका मतलब क्या, शर्मिंदा कहाँ आता है यहाँ पे? ये थोड़ी हुआ है कि हाँ बिल्कुल ठीक बात है, तो वो कर किस लिए रही है किसी काम को, ये नहीं कि उसको अच्छा बनना है, ये नहीं कहा उसने कहीं भी। उसने कहा है ये करना है क्योंकि ये हो जाएगा, टिट फॉर टेट, जैसे को तैसा, मतलब म्यूचुअल एक्सचेंज। शर्म से बचने के लिए क्या किया जा रहा है, कोई काम किया जा रहा है, ठीक है ना। तो शर्म से बचने के लिए कोई काम किया जा रहा है कह सकते हैं हम, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, क्योंकि ऐसा नहीं है कि उसको अच्छा बनने के लिए कोई काम करने की कोशिश में है वो। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिएगा, ये क्या कहता है, Umed does not eat the chocolate. तो उमेद डज नॉट, तो थोड़ा सा कोऑपरेट आप भी करेंगे। Umed does not eat the chocolates that his father, uh, has got for guests, thinking of what would happen if he would get caught. यानी उमेद एक बच्चा है जो घर में लाई गई चॉकलेट उसके पिताजी मेहमानों के लिए लाए हैं। आपके घर में भी कुछ नमकीन बिस्किट है ना, कुछ तो लेके कोल्ड ड्रिंक्स लेकर के आते होंगे मेहमानों के लिए और आप खा जाते होंगे निशा की तरह, या हमारे घर में शौर्य है वो खा जाता है, ठीक। तो अब उमेद बेचारा डर के मारे उसने चॉकलेट नहीं खाई, क्यों? क्योंकि वो पकड़ा जा सकता है, पिताजी उसकी धुनाई कर देंगे, बाद में पिटेगा बच्चा जो है। अकॉर्डिंग टू कोहलबर्ग थियरी उमेद किस स्टेज पे, यानी पनिशमेंट से बचने की कोशिश में है, अदरवाइज उमेद को नहीं पड़ता कोई फर्क, कोई रिश्तेदार आए भूखा रहे कोई मतलब नहीं है उमेद को, है ना। हाँ बहुत बढ़िया रजत। तो उमेद को डर है पकड़े जाने का, इसका मतलब पहली स्टेज है जब आप पनिशमेंट से बचने के लिए आज्ञा का पालन कर रहे हैं। उसको पिताजी की आज्ञा में कोई इंटरेस्ट नहीं है, बट पिताजी की पिटाई में है, है ना, अपनी पिटाई में है। तो पनिशमेंट एवं ओबीडियंस पहली ही स्टेज है ये, ठीक। ये एथिकल प्रिंसिपल सिक्स्थ स्टेज है, ये सेकंड स्टेज है इंस्ट्रूमेंटल पर्पस ओरिएंटेशन, जिसको म्यूचुअल एक्सचेंज या गिव एंड टेक या टिट फॉर टैट की स्टेज कहते हैं। गुड बॉय नाइस गर्ल जो है वो थर्ड स्टेज है।
आगे बढ़ेंगे फोर्थ क्वेश्चन पे। क्या कहता है फोर्थ क्वेश्चन? ये है 24 जनवरी 2023, PAPER 1 ही है ये तो। आ चाइल्ड रीजंस, बच्चे का तर्क क्या है? That if the laws are not meeting the needs of the people they can be change through mutual agreement and democratic procedures. यानी जो नियम बनाए गए हैं, यदि कानून लोगों की जरूरत पूरा नहीं कर रहा तो लोगों के द्वारा ही उस कानून को बदला जा सकता है, क्योंकि कोई भी कानून है तो वो लोगों के लिए ही है ना at the end of the day. तो ये रीजनिंग है। जैसे अभी कुछ टाइम पहले 3 तलाक को बदला गया, किसी समय पे सती प्रथा को बदला गया होगा, किसी और चीज को चेंज किया गया होगा। तो नियमों में परिवर्तन आना संभव है यदि लोग चाहें और सबकी मान्यता से या डेमोक्रेटिकली लोकतांत्रिक रूप से वो किया जा सकता है। Which stage of Kohlberg moral development does this child come under? अब ये कौन से लेवल पे है? देखो प्री कन्वेंशनल वाले को पड़ी नहीं है, उसको बस डर से बचना है, उसके एक्सटर्नल रीजंस हैं। हेटेरोनॉमस मॉरलिटी और ऑटोनॉमस की बात कौन करता है? पियाजे करते हैं, है ना। हेटेरोनॉमस होती है जब 3 साल की उम्र के अराउंड, मतलब चाइल्डहुड में जो है आपका बच्चा वो दूसरे के अकॉर्डिंग चलेगा, हेटेरोनॉमस परा। और अगर ऑटोनॉमस की बात करें तो अब वो स्वायत्त हो चुका है, अपने डिसीजन खुद लेगा। यही दो स्टेजेस है मुख्य रूप से जो पियाजे के मॉरल डेवलपमेंट में है। जनरली पढ़नी नहीं होती, आती नहीं है, बट इतना आपको पता होना चाहिए। ऑटोनॉमस मतलब स्वयं इंडिपेंडेंटली डिसीजन लेना, हेटेरोनॉमस मतलब बाहर से बाकी लोग जो सही गलत कह रहे हैं उसको मानना। ये पियाजे की मॉरल डेवलपमेंट है। पियाजे ने मॉरल डेवलपमेंट की थियरी भी दी है, उसके बाद उस थियरी से इंस्पायर होकर के इन्होंने कोहलबर्ग ने जो है वो थियरी दी थी। ठीक है, लेट्स लर्न की टी शर्ट मुझे भी मिल सकती है। रिशु करेंगे कुछ प्रावधान ऐसा कि कुछ एक दो दिन के लिए सेल या ओपन करेंगे। देखो निशाने ऐसे देखा है मुझे मेरी तरफ, क्योंकि इसको खुद को नहीं मिल पा रही है, तो हम बात करेंगे वेंडर से। पोस्ट कन्वेंशनल लेवल ही एकमात्र ऐसा लेवल है जहां पे बात होती है कि अगर ये फिफ्थ स्टेज है कि अगर मेजोरिटी चाहे, अगर लोगों का भला ही नहीं हो रहा किसी नियम से, तो लोगों का अधिकार है कि वो नियम में परिवर्तन ला सकें। तो ये ए ऑप्शन है, ठीक है ना। प्री कन्वेंशनल तो ये कहीं से नहीं है। आगे बढ़ेंगे, और ये कन्वेंशनल भी नहीं है क्योंकि कन्वेंशनल में भी बदलने की हिम्मत नहीं होती, नियमों को मानने की हिम्मत होती है बस। क्वेश्चन नंबर 5 देखिए, the moral reasoning of children. इस रीजनिंग पे ही फोकस करना है कि रीजन क्या है, उससे पता लगेगा कि उत्तर क्या होगा। Based on being obedient for avoiding punishment, यानी पनिशमेंट से बचने के लिए आज्ञा का पालन किया जा रहा है, पहली ही स्टेज है ये, तो ये हमें पता होना चाहिए। पहली स्टेज को क्या कहते हैं? पनिशमेंट एंड ओबीडियंस, और वो किस में आती है? Pre operational, sorry pre conventional level में आती है, पूर्व परंपरागत स्तर में आती है, जो वो 3 से 7 वर्ष वाला जो टाइम पीरियड है उसमें आती है, ठीक है ना। प्री कन्वेंशनल, पूर्व पारंपरिक पहली स्टेज 3 से 7 वर्ष जनरली, इसमें भी अलग-अलग थियरिस्ट ने अलग-अलग बात की है, ठीक। तो ये सिंपल बात है, इसमें और तो कुछ आएगा नहीं क्योंकि इन्होंने पनिशमेंट और ओबीडियंस की बात कर दी। गुड बॉय नाइस गर्ल की करते तो कन्वेंशनल हो जाता। अब आता है क्वेश्चन नंबर 6, फटाफट से जवाब देंगे। How many stages of moral development does Lawrence Kohlberg propose in his theory? देखिए यहाँ पढ़ना जरूरी है, हिंदी में इसमें गड़बड़ हो सकती है, इंग्लिश में सही रहेगा। अगर स्टेजेस लिखी हुई हैं तो आंसर अलग हो जाएगा, अगर लेवल लिखे हुए होते तो आंसर अलग हो जाता। वो तो बाकी ऑप्शंस में 3 का कहीं ऑप्शन ही नहीं है, लेवल 3 होते हैं लेकिन इसमें 3 का कोई ऑप्शन नहीं है, तो हमें पता है फिर तो 6 ही ऑप्शन हो सकता है। 3 स्टेजेस हैं और 6 लेवल्स हैं।
स्तर कितने हैं? तीन, और चरण हैं छह। तो हमें पता है छह स्टेजेस की बात हो रही है, लेवल पूछेगा तो तीन उत्तर हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर सेवन पर। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिएगा एक बार। <clears throat> क्वेश्चन नंबर सेवन है, at which stage of Kohlberg's moral development do individuals believe that fixed rules must be obeyed in order to maintain the social order. यानी रूल्स क्या है? फिक्स्ड है, अल्टीमेट है, नियमों में परिवर्तन संभव नहीं है, नियम जो है स्थिर होते हैं और उनको मानना ही पड़ेगा, चाहे किसी की जान जाए, चाहे वो फायदे में हो नुकसान में हो, कोई मतलब नहीं है। सामाजिक व्यवस्था को बनाए रखने के लिए नियमों को मानना आवश्यक हो जाता है। ये कौन सी स्टेज की बात हो रही है? अगर हम बात करें तो ये लॉ एंड ऑर्डर ओरिएंटेशन है ऑफकोर्स, क्योंकि फिक्स्ड है, नियम क्या है यहाँ? फिक्स्ड है। लॉ एंड ऑर्डर आपको पता ही है फोर्थ स्टेज है। इसका दूसरा नाम सोशल ऑर्डर मेंटेनिंग, क्योंकि समाज में ऑर्डर को मेंटेन रखना किसी भी हालत में, रूल्स फिक्स्ड हैं, उनमें परिवर्तन संभव नहीं है, ये फोर्थ स्टेज है। संभव है फिफ्थ स्टेज में और ज्यादातर लोगों की डेमोक्रेटिक वेज में संभव है, लेकिन एक इंसान भी पूरे सिस्टम के अकॉर्डिंग अगेंस्ट खड़ा हो जाएगा, वो है सिक्स्थ स्टेज, ठीक है ना। तो ये है C law and order conventional level के अंदर आता है फोर्थ स्टेज। इससे पहले वाली गुड बॉय नाइस गर्ल, मैं ये लिख भी देती हूँ यहाँ पे कई लोगों को, गुड बॉय नाइस गर्ल क्या है? थर्ड स्टेज है, कन्वेंशनल लेवल की पहली स्टेज है। और ये है फोर्थ स्टेज, कन्वेंशनल लेवल की सेकंड स्टेज है। पनिशमेंट एंड ओरिएंटेशन है फर्स्ट स्टेज प्री कन्वेंशनल की, टिट फॉर टैट ये है सेकंड म्यूचुअल। तो first second third fourth fifth होती है आपकी सोशल कॉन्ट्रैक्ट ओरिएंटेशन और सिक्स्थ होती है यूनिवर्सल एथिकल प्रिंसिपल। ठीक है, बात क्लियर है, कोई दिक्कत? क्लास तो हो ही रही है डेली, एक्स्ट्रा क्लास लग रही है बल्कि। लॉ एंड ऑर्डर ओरिएंटेशन, जहां पे नियम क्या होते हैं? फिक्स्ड होते हैं, रूल्स आर रूल्स, ठीक है, रूल्स आर रूल्स। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर एट पर। जिन्होंने मैराथन देख ली है, पढ़ ली है, पहले CTET दे चुके हैं, थियरी आती है, वो इस सेशन को अटेम्प्ट करें, नहीं तो चक्कर आ सकते हैं। और लाइक शेयर करना भी आज आप इस चक्कर में भूल रहे हैं, क्योंकि आपको चक्कर ही आ रहे हैं मुझे लग रहा है। Which of the following is explained by Lawrence Kohlberg? Kohlberg ने क्या दिया है? Social contract orientation, zone of proximal development. अब आपको ये पता है, आप एलिमिनेट करना जानते हैं, ये तो वाइगोत्स्की ने दिया है, अभी कुछ ही दिन पहले हमने डिस्कस किया था। इनर स्पीच भी वाइगोत्स्की बात कर रहे हैं, ईगोसेंट्रिक की बात पियाजे कर रहे हैं, ठीक है ना, पियाजे कर रहे हैं। तो द सोशल कॉन्ट्रैक्ट ओरिएंटेशन, यही हम अभी बात कर रहे थे, ये है फिफ्थ स्टेज जो कोहलबर्ग ने दी है। बाकी सारी स्टेजेस वाइगोत्स्की और पियाजे ने दी है यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए एक बार फटाफट से। क्वेश्चन नंबर नाइन क्या कहता है? इलेवेंथ जनवरी morning shift. Anu argues that only society not individuals can determine what is right. यानी सिर्फ सोसाइटी निर्धारित करेगी कि क्या सही है, इंडिविजुअल नहीं करेंगे, मैं और आप नहीं कर सकते हैं, पूरा समाज मिलकर करेगा किसी बात को सही और गलत का निर्धारण। As per Lawrence Kohlberg's moral development theory, which stage is represented in this example? किस स्टेज की बात कोहलबर्ग की थियरी के अनुसार इसमें हो रही है कि जब सोसाइटी डिटरमिन करेगी कि क्या सही है, ना कि इंडिविजुअल्स डिटरमिन करेंगे। तो गुड बॉय तो ये हो नहीं सकती, ओबीडियंस एंड पनिशमेंट भी ये नहीं हो सकती, इन दोनों में से ही कुछ होगी। Authority and social order maintaining या फिर यूनिवर्सल एथिकल प्रिंसिपल। देखिए यूनिवर्सल एथिकल प्रिंसिपल्स में इंडिविजुअल डिसाइड कर सकता है कि उसको लगता है कि गवर्नमेंट करप्ट है तो वो टैक्स नहीं देना चाहता, ये अकेला इंडिविजुअल भी डिसाइड कर सकता है नियमों के अगेंस्ट जाना। लेकिन जब सोसाइटी ही डिसाइड कर रही है तो इसका मतलब हो गया authority and social order maintaining, यानी फिक्स्ड हो गए नियम, फोर्थ स्टेज हो गई लॉ एंड ऑर्डर को इस तरह से भी पूछ सकता है, सोशल ऑर्डर मेंटेनिंग के साथ अथॉरिटी भी ऐड कर दिया या सिंपल लॉ एंड ऑर्डर भी लिख सकता था, तो घुमा के पूछने वाली बात है। बाकी के ऑप्शन एलिमिनेट करके आप सही ऑप्शन तक पहुँच सकते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन देखिए, जवाब दीजिए पांच सेकंड में, पढ़िए, इतने में दो घूंट जिंदगी की पानी पीती हूँ, ठीक है ना, तुम्हें भी चाहिए, नहीं मिलेगा, लड़ाई होगी यहाँ आज, तुम्हें झूठा नहीं करना है <laughs> नहीं। देखो एक बार, तो अभी राहुल ने कहा था पानी चाहिए तब तो इसने लिया नहीं, अब पियो झूठा बैठ करके। क्वेश्चन नंबर टेन देखिए एक बार, ऐसे हम स्कूल में करते थे कि यार ये तो मैंने झूठा किया हुआ है यार, लंच मैं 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 तो खुद खा लिया ये तो, है ना, ये तो बॉटल झूठी कर ली ताकि कोई और ना मांग ले, और तुम फिर भी बाज नहीं आ रही हो, तुम कह रही हो दे ही दो यार कोई बात नहीं। देखो एक बार क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन है, वही कह रहा है मैम आप निशा मैम को परेशान करती हैं, अरे ये भी मुझे बहुत परेशान करती है यार। हाँ वही, वो इसको दिखता नहीं आप लोगों को। महाकाल के दर्शन करने जा रहा है कोई तो भाई, ठीक है चलो आ जाओ इधर चलते हैं। Which of the following theory gives significant consideration to discussions and debates in the process of learning? यानी निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत सीखने की प्रक्रिया में चर्चा और वाद विवाद को बहुत महत्व देता है? अब इसमें आप गलती करेंगे, है ना, इसमें आप गलती करेंगे, और मैंने ये डाला भी इसीलिए इस चैप्टर में ये क्वेश्चन ताकि आप कंफ्यूज हो, ताकि आपके सामने एक डिलेमा प्रस्तुत हो कि ये सही है कि गलत है, ठीक है ना। वो छोरे बोलते हैं ना वेरी चालाक ब्रो, तो वही बने हो आप। क्यों? क्योंकि आपको लगा कि कोहलबर्ग का चैप्टर है और कोहलबर्ग ही उत्तर होना चाहिए। इसका आंसर कोहलबर्ग नहीं है, इसका आंसर जो है वो लेव Vygotsky है। ये मैंने इसको क्वेश्चन को यहाँ पुट ही इसलिए, उसका रीजन है, उसका रीजन है, उसका रीजन ये है कि क्वेश्चन बहुत क्लोज है, अगर इसमें एक शब्द और ऐड कर देता तो अभी तो चलने देती पोल, देखना अभी ये सारे बदल जाते हैं। अभी जिन्होंने भी ये B A option B option दिया था ना, सारे सी कर देते हैं अभी, क्योंकि उनको पता लग गया अब तो फटाफट से चीटिंग कर लो अपना। देखो एक बार, तो अगर हम बात करें यहाँ पे एक शब्द का अंतर है। Which of the following theory gives significant consideration to discussions and debates in the process of learning?
मॉरल रीजनिंग, मॉरल डेवलपमेंट लिखा होता तो यही आंसर कोहलबर्ग हो जाता, क्योंकि यहाँ लर्निंग की प्रोसेस की बात हुई है, या इन जनरल कुछ नहीं लिखा हो तब भी वाइगोत्स्की ही ज्यादा बेहतर है, क्योंकि वो सोशियो कल्चरल अप्रोच है जो कॉग्निटिव डेवलपमेंट की बात करेगा और कॉग्निटिव डेवलपमेंट से लर्निंग की बात होगी। ठीक, तो इसलिए आंसर सी है, क्योंकि वाइगोत्स्की क्या है, समाज और संस्कृति की बात करते हैं, है ना, ग्रुप में सीखने की बात करते हैं, डिबेट डिस्कशन की बात करते हैं, कोलैबोरेशन की बात करते हैं, असिस्टिव लर्निंग की बात करते हैं। कोई कह रहा है प्यासे को पानी नहीं पिलाओगे तो पाप लगेगा, दे तो दिया यार, अब क्या करें। देखो एक बार प्यासे को पूछो तब तो मांगते नहीं है। Lawrence Kohlberg's theory of moral development, यानी ये बात तब सही होती जब यहाँ मॉरल रीजनिंग या मॉरल डेवलपमेंट में बात होती कि मॉरल डेवलपमेंट में, नैतिक विकास में वाद विवाद और चर्चा की इंपॉर्टेंस को किसने दर्शाया, तो कोहलबर्ग। लेकिन इन जनरल पूछा है, मॉरल डेवलपमेंट नहीं लिखा है, तो आपको फिर उस हिसाब से देखना पड़ेगा, यहाँ वाइगोत्स्की है। ठीक है ना, हालात बदल दिए, जज्बात बदल दिए, यही हुआ है आपके साथ अभी, है ना। चलिए खैर कोई बात नहीं, तो इसलिए जरूरी है कि आपको इस तरह की डिलेमा में डाला जाए। क्वेश्चन नंबर 11 देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 11 क्या कहता है, Lawrence Kohlberg used dash to evaluate the moral reasoning among children and adults, यानी लॉरेंस कोहलबर्ग ने बच्चों एवं वयस्कों में नैतिक तर्क का मूल्यांकन करने के लिए किसका उपयोग किया है, बताइए एक बार कि किसका नैतिक तर्क, के बच्चों में मॉरल रीजनिंग कितनी विकसित हो गई है, उनका सही और गलत का जो रीजनिंग है वो कितनी विकसित हुई है, इसके लिए उन्होंने किस चीज का इस्तेमाल किया। शुरुआत में ही बताया था, पेपर पेंसिल टेस्ट का जी नहीं, ड्राइंग्स का नहीं, रिपोर्ट कार्ड्स का नहीं, उस टाइम पे तो इतना चलन था भी नहीं, हाइपोथेटिकल सिचुएशंस का, परिकल्पित स्थितियों का, इमेजिनरी सिचुएशंस का, जिनको हम डिलेमा कह रहे हैं, जिनको हम दुविधा कह रहे हैं कि, और एक बहुत ही फेमस, अ, उदाहरण है इसका कि एक बोट में तीन लोग बैठे हुए हैं जिसमें से दो लोगों को आप अत्यंत प्रेम करते हैं, दोनों में से किसको बचाएँगे अगर एक ही व्यक्ति को बचाने का ऑप्शन आपके पास है तो, है ना, ये मत कहना खुद कूद जाएँगे, वो ऑप्शन नहीं है। तो ये क्या हुआ, हाइपोथेटिकल सिचुएशंस ऐसी बहुत सारी दी गई कि मान लीजिए हाइंस का चोरी करना गलत था या सही था। अब जो व्यक्ति ये कहेगा कि चोरी करना बुरी बात होती है, दूसरा व्यक्ति कहेगा नहीं वो उसकी जान बचाने के लिए झूठ बोला गया, झूठ झूठ नहीं होता, है ना। अब इसमें इतने सारे तर्क आ जाएँगे, तो वो हाइपोथेटिकल सिचुएशंस के द्वारा उन्होंने उन्हें इवेल्युएट करना था कि आपका जो तर्क है वो निकल के आएगा जब आपके सामने सिचुएशन रखी जाएगी। कहा जाता है ना कि हर इंसान अच्छा है जब तक उसको बुरा बनने का मौका नहीं मिला, ये मूवीज में होता रहता है ना इस तरह का कोई डायलॉग बाजी, तो वो अपने आप में मॉरल डिलेमा है, एक तरह की हाइपोथेटिकल सिचुएशन है कि आप जब कभी उस सिचुएशन में आए नहीं, जिसको मौका ही नहीं मिला कि वो चीट कर सके जीवन में किसी को या कहीं पे, उसको क्या कहें, मतलब उसको, उसको ये थोड़ी कहेंगे मॉरल रीजनिंग बहुत अच्छा ऑप्शन नहीं है वहाँ पे ज्यादा जज करने का। जिसके पास चॉइसेस हैं तब तो देखोगे ना कि वो कितना ईमानदार व्यक्ति है, पता तो चॉइस आने पे लगेगा ना या हाइपोथेटिकल सिचुएशन में लगेगा। हालाँकि इस थियरी के लिए इनका, अ, जो है ऋषु इनको क्रिटिसाइज भी किया गया कि ये इमेजिनरी सिचुएशंस हैं, रियल लाइफ में व्यक्ति कुछ और कर सकता है, जब पूछा जाए तो कुछ और कर सकता है। पूछने पे तो हर कोई कह देगा मेरे से बड़ा तो कोई हरिश्चंद्र है ही नहीं सत्यवादी, लेकिन जब सिचुएशन आती है तो लोग अलग तरह से एक्ट कर सकते हैं। तो ये इनका क्रिटिसिज्म भी है इसकी वजह से। इस थियरी को जेंडर बायस थियरी भी कहा गया है, कैरल गिलिगन जो इन्हीं की स्टूडेंट हैं उनके द्वारा। कोहलबर्ग ने सुसाइड कर लिया था फिर बाद में, खैर छोड़िए इस बात पे नहीं। क्वेश्चन नंबर 12 देखिए आते हैं। Nouri judges other actions based on the others actions based on, on the argument that we have some duties towards society and we should obey rules for that sake. As per Lawrence Kohlberg, what stage of moral reasoning is Nouri at? बताइए, जवाब दीजिए फटाफट से। तो नूरी जजेस, नूरी इस तर्क, नूरी का तर्क क्या है? हमारे समाज के प्रति कुछ दायित्व हैं और उस दायित्व के लिए हमें नियमों का पालन करना चाहिए। Tit for tat, conventional level है ना, हमारे कुछ ड्यूटीज हैं, इसके लिए हमें पालन करना चाहिए, यानी इन एक्सचेंज ऑफ समथिंग। ऐसी बात है? नहीं है ऐसी बात, ठीक है, बिल्कुल सोशल ऑर्डर मेंटेन कराने की बात कर रहे हैं।